Namaskaar dosto, मैं हूं अंकित और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल meditoptv में। आज भी हम आपके लिए एक और महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। कृपया वीडियो को last तक देखें और पूरी जानकारी प्राप्त करें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, हमारे पास nebulization machine है। आज की हमारी जानकारी इसी विषय में है कि इसको कैसे यूज़ करना है, कैसे कैसे भाप लगानी है। आज हम सारी चीज़ें आपको बताएंगे, वीडियो में last तक बने रहें। अगर अभी तक आपने हमारा Channel subscribe नहीं किया है तो Channel subscribe ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसी अच्छी अच्छी जानकारियाँ हम आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं। देखिए, ये है nebulization machine, आप देख पा रहे होंगे, और डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज़ की डिफरेंट डिफरेंट तरीके से nebulization machine हो सकती हैं। किसी का मॉडल कैसा हो सकता है, किसी का कैसा हो सकता है, लेकिन यूज़ करने का तरीका सबका एक जैसा होता है।
जब भी आप nebulization machine use कर रहे हों तो हमेशा फ्लैट सरफेस पर रख के ही use करें।
सबसे पहले हमें जो इसका प्लग होगा वो लगाएंगे हम अपने इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में, वहाँ से करेंगे ऑन। ठीक है, अब इसके पार्ट्स बता देता हूँ। देखिए, ये होता है फेस मास्क, इधर होता है कनेक्टर, ये होता है मेडिसिन चैम्बर। अब इसमें ऊपर वाला जो आप देख रहे हैं ये है कैप, और जो बीच में आप देख पा रहे हैं इसे बोलते हैं कोन, और नीचे वाला होता है कप। तीन पार्ट होते हैं इसमें। हमें इसके साथ ज़रूरत पड़ती है एक ट्यूब की। ट्यूब को लगाया जाता है इधर, यहाँ पे जो होता है नोजिल आउटलेट, यहाँ पे लगाया जाएगा इस तरीके से। यहाँ से हमारी ट्यूब कनेक्ट होगी। उसके बाद में दूसरा जो इसका सिरा होगा वो लगेगा मेडिसिन चैम्बर में, देख सकते हैं यहाँ पे। और जो mask होगा हमारा, जो कनेक्टर होगा वो इसके साथ कनेक्ट कर दिया जाता है इस तरीके से। ठीक है, अब हम जो इसमें दवाई डालते हैं, दवाई डालने के लिए हमें खोलना होता है ये ऊपर का कैप, इसको रख देते हैं कहीं साफ जगह पर, और उसके बाद इसमें डालते हैं मेडिसिन। यहाँ से, यहाँ से हम इसमें ऐसे मेडिसिन डालते हैं। इसमें लिखा होता है एक एम एल, दो एम एल, तीन एम एल, चार एम एल, पाँच एम एल। एक एम एल से पाँच एम एल तक हम इसमें दवाई डाल सकते हैं। दवाई डालने के बाद इस कैप का हम कर देते हैं ढक्कन बंद। देखिए, जो यहाँ से ऑन ऑफ का बटन होता है machine में, अब हम वहाँ से ऑन करेंगे तो ये चालू हो जाएगा। आप देखें, देखिए अब आप देख पा रहे होंगे इसमें से स्टीम निकल रही है। इसको लगाया जाता है फेस पर, इस तरीके से फेस पर लगा के इन दोनों को टाइट कर दिया जाता है इस तरीके से। इसको अच्छे तरीके से फेस पे लगाया जाता है। अब कुछ इम्पोर्टेंट स्टेप्स हैं, मैं आपको वो बताने वाला हूँ, कृपया ध्यान से सुनिएगा। देखिए, इसमें बच्चे का भी आता है, बड़े का भी आता है। ये एडल्ट पेशेंट्स के लिए है, बच्चों के लिए थोड़ा मास्क का साइज छोटा आता है। कभी भी आप मास्क लगाएं फेस पर तो ध्यान रखें वो आपकी नोज़ पर फिक्स आना चाहिए। अगर वो आपकी आंखों की तरफ अगर भाप जाएगी तो वो आंखों को नुकसान पहुंचेगा। तो कभी भी ध्यान रखें मास्क को अच्छे तरीके से लगाएं जो आपकी आंखों को नुकसान ना हो। और दूसरी बात सबसे इम्पोर्टेंट, जब आप इसमें मेडिसिन डाल रहे हों तो ऐसा ना हो कि आपने दवाइयाँ मिक्स कर दी हैं एक दूसरे में। कुछ दवाइयाँ होती हैं जो मिक्स की जाती हैं, जो डॉक्टर की एडवाइस होती है, लेकिन ऐसा नहीं है आप अपनी मर्जी से कोई भी दवाई मिक्स करके इसमें डाल के भाप लगाएं। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जो डॉक्टर ने एडवाइस की हो वो ही दवाई देनी है। लोग क्या करते हैं, वही दवाई फादर को चल रही है, वही बच्चे को चला दी, वही घर में दूसरे को चला दी, ऐसा ना करें। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवाई से भाप ना दें। सबसे पहले डॉक्टर से सलाह लें कि जी हमें बच्चे को ये दिक्कत है, बड़े को ये दिक्कत है, कौन सी दवाई देनी है, उसी हिसाब से इसमें दवाई दें। और कभी भी एक दूसरे का मास्क यूज़ ना करें। अब लोग क्या करेंगे, घर में किसी को भी वही मास्क चल रहा है, एक दूसरे का यूज़ कर रहे हैं। किसी को अगर इन्फेक्शन है और आप दूसरे को उससे भाप लगा रहे हो तो वो दूसरे को हो जाएगा, क्या फ़ायदा फिर, क्योंकि इसमें जम जाएगा वो सब चीज़ें और दूसरे को आप लगाओगे तो उसको वो दिक्कत बढ़ जाएगी। तो हमेशा सभी के लिए अलग-अलग मास्क यूज़ करें, रीयूज़ बिल्कुल भी दूसरे पेशेंट को ना करें। अगर आप खुद भी एक ही मास्क यूज़ कर रहे हैं तो जैसे आपने भाप ले ली, फिर उसको वॉश कर, वॉश करें अच्छे से, क्योंकि इसमें bacteria lag jate hain, dhool लग जाती है, तो उसको अच्छे तरीके से वॉश करें, तब उसको दोबारा यूज़ में लें। कभी भी ऐसे गलत तरीके से भाप ना लें। और जब भी भाप ले रहे हों, सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप होता है, चलन दियो, जब भी भाप ले रहे हों तो ध्यान रखें हमेशा बैठकर भाप लें। अगर बड़े हैं तो उन्हें बिठा के भाप दें, अगर वो नहीं खुद से बैठ पा रहे हैं तो उनका जो सिरहाना है उसको ऊंचा करें, पीछे पिल्लो लगा दें या पकड़ के बैठ जाएं, हमेशा बिठाकर भाप दें।
और अगर बच्चों को भी भाप दे रहे हैं तो उनका भी सर ऊपर की तरफ करके भाप दें, लिटा के भाप ना दें। सबसे बेस्ट तरीका है बिठा के भाप दीजिए हमेशा, याद रखिएगा ये बात। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जल्द ही मिलते हैं अगली नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।